मैं Mor Singh Meena, Kamla Modi girls college Neemka Thana. आज BA पार्ट द्वितीय का टॉपिक मध्यकालीन भारतीय इतिहास का shajhan का जीवन परिचय, shajhan और उसके शासनकाल के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम shajhan का जीवन परिचय के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। shajhan का जन्म लाहौर में 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में हुआ। इनके पिता जहांगीर थे, माँ मोटा राजा उदय सिंह मारवाड़ के की पुत्री जगत गोसाई थी। इनका जन्म हुआ पंद्रह सौ बानवे में। और सोलह सौ बारह में अर्जुमंद बानो बेगम सिंह का विवाह हुआ मुमताज महल से। उसके बाद ये नूरजहाँ गुट में रहे। नूरजहाँ गुट में सोलह सौ ग्यारह से बाईस तक रहे। इस गुट में रहते हुए इन्होंने कई मुगल अभियानों का नेतृत्व किया, जिसमें मुख्य है मेवाड़ अभियान सोलह सौ पंद्रह में और अमर सिंह पराजित करके मेवाड़ के शासक से सोलह सौ पंद्रह में संधि की, ये बड़ी उपलब्धि थी। फिर दक्षिण भारत का अभियान किया इन्होंने सोलह सत्रह में, और इनका जो बचपन का नाम खुर्रम था उससे shajhan की उपाधि इन्होंने प्राप्त की। उसके बाद मध्य एशिया का अभियान किया, लेकिन बाद में नूरजहाँ गुट में नूरजहाँ से इनकी अनबन हो गई, इसलिए इन्होंने विद्रोह कर दिया सोलह सौ बाईस तेईस में। तेईस में विद्रोह करने के बाद इसके विद्रोह को खान जहाँ महावत खान ने दमन कर दिया सोलह सौ पच्चीस में, और सोलह सौ छब्बीस में इनको माफ़ करके दक्षिण भारत भेज दिया गया। तभी सोलह सौ सत्ताईस में जहांगीर की मृत्यु हो गई। और जहांगीर की मृत्यु के बाद इनके ससुर आसफ खान ने दीवान ख्वाजा अबुल हसन ने, ने कूटनीतिक चालों से खुसरो, जो जहांगीर का सबसे बड़ा बेटा था, उसकी पुत्र द्वारबख्श को सिंहासन पर बिठा दिया और बाद में shajhan को बुला लिया। shajhan जब आया तब तो उसके सभी भाई प्रतिनिधि को मार दिया गया और फिर द्वारबख्श को भी मार दिया। इसलिए इतिहासकार द्वारबख्श को बलि का बकरा कहते हैं। और shajhan सोलह सौ अट्ठाईस में शासक बनाया गया, चौबीस फरवरी सोलह सौ अट्ठाईस में। शासक बनने के बाद उसके समय कई समस्याएं हुई, कुछ तो विद्रोह हुए और कुछ ने साम्राज्य विस्तार किया और कुछ विद्रोह, साम्राज्य विस्तार और स्थापत्य कला, मध्य एशिया और दक्षिण भारत के प्रति उसकी जो नीतियाँ और जो धार्मिक नीति, इस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले करेंगे shajhan के समय हुए विद्रोह पर। shajhan के समय शासनकाल में पहला विद्रोह सोलह सौ अट्ठाईस में बुंदेला सरदार जुझार सिंह ने किया।
जो वीर सिंह बुंदेला का पुत्र था, जिसका shajhan ने दमन कर दिया। उसके बाद shajhan का सम्मानित योग्य सेनापति खान जहाँ लोधी ने विद्रोह किया अट्ठाईस में ही, उसका भी दमन कर दिया। पुर्तगालियों ने उद्दंडता दिखाई, उन्हें shajhan ने 1632 में हुगली में घेर लिया और उनके व्यापारिक केंद्र पर अधिकार कर लिया। माफ़ी मांगने पर उन, उनको हुगली क्षेत्र वापस दे दिया। इसके अलावा 1628 में shajhan के समय सिख, सिखों के साथ वैमनस्य उत्पन्न हुआ। उसका कारण यह था कि shajhan का एक बाघ उड़ता हुआ गुरु हरगोविंद के खेमे में चला गया, जिसे गुरु ने देने से इनकार कर दिया। इससे मुगल और सिखों के बीच झगड़ा आरंभ हो गया। दूसरा कारण था झगड़े का कि गुरु हरगोविंद श्री गोविंदपुर नामक नगर बसा रहे थे, जिससे जि, जिसका मुगल विरोध कर रहे थे, इसको लेकर भी झगड़ा रहा। तो यहाँ से सिख और मुगलों के संघर्ष आरंभ हुआ, जो औरंगजेब के समय तक, लंबे समय तक चलता रहा। इसी तरह से shajhan के चौथे पाँच वर्ष यानी बत्तीस तैंतीस में, सोलह सौ तीस बत्तीस में दक्षिण गुजरात में विषम दुर्भिक्ष पड़ा, जिसकी वजह से दक्षिण और गुजरात वीरान हो गया और वहाँ समस्या उत्पन्न हुई। उसका समाधान के लिए भी shajhan ने कई प्रयास किए। उसके बाद shajhan ने साम्राज्य विस्तार पर ध्यान दिया और साम्राज्य विस्तार के लिए shajhan ने दक्षिण भारत में 1633 में अभियान किया। अहमदनगर पर, उसे जीत कर अपने राज्य में मिला लिया और अहमदनगर का जो शासक था सुल्तान हुसैन शाह, उसको ग्वालियर किले में बंद कर दिया, कैद कर दिया और अहमदनगर के वजीर मलिक अंबर के अयोग्य पुत्र फतेह खां को राज्य की सेवा में ले लिया। उस समय अहमदनगर के जो प्रधानमंत्री थे वो शाहजी भोसले थे। जब अहमदनगर मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया तो वो उसको छोड़कर बीजापुर की सेवा में चले गए। अहमदनगर को साम्राज्य मिलाने के बाद shajhan ने गोलकुंडा पर दबाव डाला। गोलकुंडा के शासक कुतुब शाह अल्पवयस्क थे, उन्होंने 1636 में मुगलों से संधि कर ली। इस संधि के फलस्वरूप shajhan के नाम का कुतबा और सिक्के दोनों पर सम्मिलित कर लिया। कुतबा पढ़ेंगे, उनके सिक्के पर shajhan का नाम होगा। ये गोलकुंडा से संधि हुई। गोलकुंडा के शासक ने अपनी एक पुत्री का विवाह औरंगजेब के पुत्र शहजादा मोहम्मद से भी कर दिया। गोलकुंडा के सुल्तान शिया संप्रदाय से, से कुतबे से ईरान के शाह का नाम हटाकर shajhan का नाम शामिल किया और चार लाख हून जो मुद्रा गोलकुंडा राज्य बीजापुर को देता था वो माफ़ कर दिया गया।
इस समय मोहम्मद सैयद मोहम्मद सैयद जो मीर जुमला के नाम से प्रसिद्ध था, एक फारसी व्यापारी था, वो गोलकुंडा का वजीर था, वो मुगलों की सेवा में चला गया था और मीर जुमला ने shajhan को कोहिनूर हीरा दिया था। गोलकुंडा से संधि के बाद अहमदनगर जीत लिया, गोलकुंडा से संधि कर ली। फिर shajhan ने बीजापुर से 1636 में आक्रमण किया। मोहम्मद उसमें बीजापुर का शासक था मोहम्मद आदिल शाह। मोहम्मद आदिल शाह प्रथम उसे संधि करने के लिए विवश किया। फलस्वरूप मोहम्मद आदिल शाह ने बीजापुर में संधि की और उनतीस लाख रुपए प्रतिवर्ष मुगल बादशाह shajhan को देने का वादा किया। इसके अलावा बीजापुर ने परेंद्रा, गुलबर्गा, बिदर, सोलापुर के किले मुगलों को दे दी। परेंद्र, गुलबर्गा, बिदर और सोलापुर और उनतीस लाख। गोलकुंडा से मित्रता और संघर्ष दोनों के निर्णय का अधिकार मुगलों को दिया। ये था मुगल उत्तराधिकार। इसके बाद जहांगीर के समय जो कंधार 1622 में निकल गया था, उसको वापस प्राप्त करने का प्रयास shajhan ने किया। उसके कूटनीतिक प्रयासों का यह फल निकला कि अली मर्दान खां जो कंधार का किलेदार था, उसने सोलह में कंधार shajhan को सौंप दिया। सोलह सौ उनचालीस से सोलह सौ अड़तालीस तक कंधार पर shajhan का अधिकार रहा, लेकिन सोलह सौ अड़तालीस में कंधार मुगलों से छीन लिया गया। उसके बाद हमेशा से उनके हाथ से मध्य एशिया का बलख और बदख्शां का क्षेत्र चला गया। इसको प्राप्त करने के लिए shajhan ने मध्य एशिया अभियान किए। पहला का नेतृत्व दारा शिकोह का दिया, फिर औरंगजेब को दिया, फिर दारा शिकोह को दिया और इस इन अभियानों में 40 करोड़ रुपए की हानि हुई, लेकिन मध्य एशिया को shajhan नहीं जीत पाया। उसे उल्टा उसका खजाना खाली हो गया, ये मूल रूप से छीन गया। ये थे shajhan का साम्राज्य विस्तार। साम्राज्य विस्तार के अलावा shajhan के समय उसके अंतिम काल में उत्तराधिकार युद्ध हुए। ये युद्ध हुए छः सितंबर सोलह सत्तावन में, जब shajhan बीमार पड़ गया तो उनके पुत्रों के बीच उत्तराधिकार आरंभ हुए, युद्ध आरंभ हुए। shajhan के चार पुत्र थे, दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगजेब और मुराद। तीन पुत्रियाँ जीवित थी चौदह संतानों में से, चार पुत्र तीन पुत्रियाँ। पुत्रियाँ जहाँआरा, रोशनारा, गौहनारा। जहाँआरा ने दारा शिकोह का साथ दिया, रोशनारा ने औरंगजेब का साथ दिया और गौहनारा ने मुराद बख्श का। shajhan को जीवित रहते ही ये युद्ध लड़ा गया। ये मुगल इतिहास का पहला उदाहरण है जिसमें बादशाह को रहते हुए सिंहासन के लिए युद्ध लड़ा गया।
इस युद्ध की शुरुआत ऐसे हुई, सबसे पहले शाह शुजा ने बंगाल में, मुराद ने गुजरात में अपने आप को स्वतंत्र बादशाह घोषित कर दिया। औरंगज़ेब ने कूटनीतिक कारणों से अपने को बादशाह घोषित नहीं किया। बाद में शाह शुजा ने जनवरी सोलह सौ अट्ठावन में आगरा पर अधिकार करने के लिए बंगाल से कूच किया और इधर आगरा में दारा शिकोह ने उससे मुकाबला करने की कोशिश की। इसके लिए अपने पुत्र सुलेमान शिकोह और जय सिंह को शाह शुजा का मुकाबला करने के लिए भेजा। सुलेमान शिकोह और जय सिंह ने शाह शुजा को बनारस के पाँच किलोमीटर दूर बहादुरपुर नामक स्थान पर रोक लिया और बहादुरपुर नामक स्थान पर सुलेमान शिकोह, जय सिंह वर्सेज शाह शुजा के बीच युद्ध हुआ, जिसमें शाह शुजा हार गया और बंगाल की तरफ़ वापस भाग गया और वहीं असम में उसको वह मार दिया गया। दूसरा, मुराद बख्श गुजरात से चला, उसका साथ औरंगज़ेब ने दिया। औरंगज़ेब मुराद बख्श की सेना को उज्जैन से चौदह मील दूर धर्मत नामक स्थान पर रोक दिया गया। इनका मुकाबला करने के लिए दारा शिकोह ने जसवंत सिंह और कासिम खान को भेजा। जसवंत सिंह और कासिम खान वर्सेज औरंगज़ेब मुराद बख्श की सेना के बीच मुकाबला हुआ, जिसमें जसवंत सिंह कासिम खान हार गए, औरंगज़ेब मुराद बख्श की जीत हुई। ये युद्ध चौदह अप्रैल पंद्रह सौ अट्ठावन को हुआ था। इस युद्ध में हारने के बाद जब जसवंत सिंह जोधपुर लौटे तो उनकी रानी ने उनका दरवाज़ा नहीं खोला था। ये एक मुख्य घटना थी। इसको जीतने के बाद, धर्मत का युद्ध को जीतने के बाद औरंगज़ेब और मुराद की सम्मिलित सेना ने उनतीस मई सोलह सौ अट्ठावन को सामूगढ़ आगरा के पास में शाही सेना से युद्ध किया, जिसका नेतृत्व दारा शिकोह कर रहा था और उसमें दारा को हरा दिया। इसमें दारा के पराजय का कारण सामूगढ़ के युद्ध में पराजय का मुख्य कारण था कि मुसलमान सरदारों ने विश्वासघात किया। औरंगज़ेब कूटनीति से मुराद को बंदी बना लिया और उसकी हत्या कर दी। फिर औरंगज़ेब शुजा के बीच पाँच जनवरी सोलह सौ उनसठ अजमेर के निकट देवराय घाटी में युद्ध हुआ, जिसमें औरंगज़ेब और दारा शिकोह के बीच पाँच जनवरी सोलह सौ उनसठ में अजमेर के निकट देवराय का युद्ध हुआ, जिसमें दारा पराजित हुआ। और उसे बंदी बना लिया गया और औरंगज़ेब ने दारा को अबधर्मी शहजादा घोषित किया और उसको मारकर उसका शव दिल्ली की सड़कों पर घुमाया गया। बाद में हुमायूं के मकबरे में दफना दिया गया। इस अपमानजनक व्यवहार का गवाह वर्नियर था। विशाल भीड़ एकत्र थी। सर्वत्र मैंने लोगों को रोते बिलखते देखा। दारा के भाग्य पर शोक प्रकट करते हुए ऐसा मैंने पहली बार देखा। ये थे उनके शाहजहाँ का और उत्तरा के पुत्रों का युद्ध। इस युद्ध के बाद दिल्ली और आगरा पर अधिकार कर लिया। पहले दिल्ली पर औरंगज़ेब ने राज्याभिषेक किया और फिर आगरा में राज्याभिषेक किया और shajhan को कैद कर लिया गया और उसे आगरा के किले में बंद कर दिया गया बुर्जों में, और वहीं पे मुजबम बुर्ज में, वहीं पे सोलह सौ छियासठ में shajhan की मृत्यु हो गई। ये थी shajhan। shajhan के अन्य धार्मिक नीति और प्रशासनिक व्यवस्था की बात करें तो पहले हम धार्मिक नीति लेते हैं। shajhan की धार्मिक नीति। shajhan ने अपने शासनकाल में आरंभिक वर्षों में इस्लाम का पक्ष लिया, किंतु बाद में दारा और जहाँ झारा के प्रभाव से वो सहिष्णु बन गया। जहारा ने सोलह सौ छत्तीस सैंतीस में सिजदा और पायबेस प्रथा को समाप्त कर, करा दिया। उसके स्थान पर चहार तस्लीम की प्रथा शुरू करवाई तथा पगड़ी में बादशाह की तस्वीर पहनने की मनाही कर दी। सिजदा और पायबोस पैर छूना और झुककर सलाम करना, इसको बंद करा दिया। उसकी जगह चहार तस्लीम शुरू कराया और पगड़ी में जो बादशाह की तस्वीर थी वो भी बंद करा दी। shajhan ने इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत चलाया। हिंदू मुसलमानों को गुलाम रखने से मना कर दिया कि हिंदू मुसलमानों को गुलाम नहीं रख सकते। हिंदुओं पर तीर्थ यात्रा कर लगाया, कुछ समय बाद हटा दिया। गो हत्या निषेध संबंधी अकबर और जहांगीर का आदेश को समाप्त कर दिया। shajhan ने 1633 में पूरे साम्राज्य में नवनिर्मित हिंदू मंदिरों को गिरा देने का हुक्मनामा जारी किया, जिसके फलस्वरूप बनारस, इलाहाबाद, गुजरात, कश्मीर में अनेक मंदिर तोड़े गए। shajhan ने जुझार सिंह के परिवार कुछ सदस्यों को बलात् इस्लाम स्वीकार करने के लिए बाध्य किया। shajhan ने सोलह सौ चौंतीस में पाबंदी लगा दी कि कोई मुसलमान लड़की तब तक हिंदू लड़के से नहीं विवाह की जा सकती जब तक इस्लाम धर्म स्वीकार न कर लिया जाए। पुर्तगाली से युद्ध होने पर उसने आगरे के गिरजाघर को तोड़वा दिया। उसने अपने शासनकाल में सातवें वर्ष में यह आदेश निकाला कि यदि आप इस्लाम धर्म स्वीकार कर, करते हो तो आपको अपने पिता की संपत्ति का हिस्सा मिलेगा। shajhan ने हिंदुओं को मुसलमान बनाने के लिए एक पृथक विभाग भी स्थापित किया। shajhan ने दो लाख पचास हजार रुपये कीमती हीरे जवाहरात जड़ी हुई मसाल मोहम्मद साहब मकबरे को भेंट की। पचास हजार रुपये के मक्का के धर्मगुरु को भेंट किया। shajhan नियमित रूप से मक्का और मदीना मुल्लाओं फकीरों को दान दक्षिणा भेजता था, किंतु इन इन कार्यों के अलावा ऐसे कार्य भी किए जो धार्मिक सहिष्णुता का परिचय देते हैं, जैसे shajhan ने झरोखा दर्शन, तुला दान, हिंदू राजाओं के माथे पर तिलक लगाने की प्रथा जारी रखी।
shajhan ने अहमदाबाद के चिंतामणि मंदिर की मरम्मत किए जाने की आज्ञा दी। खंबात के नागरिकों अनुरोध किए जाने पर गो हत्या पर पाबंदी लगा दी। रस गंगाधर और गंगा लहरी के लेखक पंडित जगन्नाथ shajhan का राजकवि था। इसके अतिरिक्त चिंतामणि, कविंदाचार्य, सुंदरदास आदि अनेक हिंदू लेखक उसके दरबार में थे। तो अकबर जहांगीर की तुलना में shajhan ज़्यादा कट्टर था, लेकिन फिर भी कुछ उद्धार था। कट्टरता का उदाहरण उसका ये मिलता है कि उसने इलाही के जगह हिजरत संवत चलाया, चाहारी तस्लीम चलाए, हिंदुओं पर तीर्थ यात्रा कर लगाया, हिंदू मंदिर बनारस, इलाहाबाद, गुजरात और कश्मीर में तोड़ने के आदेश दिए। जुझार सिंह के परिवार को ज़बरदस्ती इस्लाम स्वीकार करने के लिए बाध्य किया। मुस्लिम लड़कियों को हिंदू लड़के से विवाह करने पर पाबंदी लगाई। पुर्तगालियों का गिरजाघर तोड़ा। इस्लाम धर्म स्वीकार करने वालों को संपत्ति में हिस्सा देने की वकालत की। हिंदुओं को मुसलमान बनाने के लिए प्रथम विवाह खोला। पचास हज़ार रुपये मक्का के धर्मगुरु को दिया। मक्का मदीना मुल्लाओं फकीरों को दान दक्षिणा भेजी। ये तो उसकी कट्टरता के थे, लेकिन सहिष्णुता भी उसके धार्मिक नीति में दिखाई देती है, जैसे झरोका, तुलादान, हिंदू राजाओं के तिलक लगाने की प्रथा को जारी रखा, चिंतामणि मंदिर की मरम्मत करवाई, गो हत्या पर पाबंदी लगाई। उसके दरबार में रस गंगाधर गंगा लहरी के लेखक जगन्नाथ रहता था। चिंतामणि, कविंदाचार्य, सुंदरदास आदि को दरबार में रखा। ये उसकी सहिष्णु धार्मिक नीति को दर्शाता है। उसके समय उसका एक धार्मिक नीति जो उद्धार बढ़ाने मुख्य भूमिका रही, वो थे उसके बड़े पुत्र दारा शिकोह। तो दारा शिकोह पर भी टिप्पणी पूछ लेते कई बार, तो दारा शिकोह के बारे में थोड़ा सा बताया देते। दारा शिकोह का जन्म सोलह सौ पंद्रह ईस्वी ईस्वी को हुआ। दारा शिकोह सूफियों की कादरी परंपरा से बहुत प्रभावित थे। कादरी सिलसिले के प्रसिद्ध संत मुल्ला शाह उसके आध्यात्मिक गुरु थे। गुरु कौन थे? मुल्ला शाह। लेन पुल ने दारा को लघु अकबर कहा है। ये shajhan का ज्येष्ठ पुत्र था, औरंगजेब का बड़ा भाई था। shajhan ने दारा को शाह बुलंद इकबाल की उपाधि से विभूषित किया था।
दारा सोलह सौ तैंतीस में युवराज बना, बनाया गया। उसे उच्च मनसब दिए गए। सोलह सौ पैंतालीस सैंतालीस में लाहौर और सोलह सौ उनचास में गुजरात का शासक बनाया गया। सोलह सौ तिरपन कंधार में हुई पराजय के से उसकी प्रतिष्ठा को धक्का पहुँचा। फिर shajhan ने इसे अपने उत्तराधिकारी रूप में देखता था, जो दारा अन्य भाइयों को स्वीकार नहीं था। shajhan के बीमार पड़ने पर औरंगज़ेब और मुराद ने दारा के काफिर धर्मद्रोही होने का नारा लगाया। दारा दो बार पहले आगरा के निकट सामूगढ़ जून सोलह सौ अट्ठावन, फिर अजमेर के निकट देवराई मार्च सोलह सौ उनसठ में पराजित हुआ। अंत में सितंबर सोलह सौ उनसठ को दिल्ली में औरंगज़ेब ने उसकी हत्या करवा दी। दारा का बड़ा पुत्र औरंगज़ेब की क्रूरता का भाजन बना और छोटा पुत्र ग्वालियर में कैद कर लिया गया। दारा सूफीवाद और तौहीद के जिज्ञासु दारा ने सभी हिंदू मुसलमान संतों से सदैव संपर्क रखा। ऐसे कई चित्र उपलब्ध है जिनमें दारा को हिंदू संन्यासी और मुसलमान संतों के संपर्क में दिखाया गया। वह प्रतिभाशाली लेखक भी था। सफ़ी उसने दारा ने सफीनात उल अल ओलिया और सकीनात अल ओलिया सूफी संतों की जीवन चरित्र पर पुस्तकें लिखी। सकीन सफीनात अल ओलिया सूफी संतों पर है और सकीनात अल ओलिया उसके गुरु मुल्ला साहब पर की जीवनी है। इसके अलावा उसने दारा ने रिसाल ए हकुमनुमा सोलह सौ छियालीस तारिकात ए हकीकत सूफीवादी दार्शनिक विवेचन किया है। अक्षर ए आजम नामक उसकी कविता संग्रहों से उसे सर्वेश्वरवादी प्रवृत्ति का बोध होता है। दारा शिकोह में धर्म विराग का विवेचन हुआ है। बावन उपनिषदों का अनुवाद उसने सीर ए अकबर सबसे बड़े रहस्य में किया है। दारा शिकोह की अन्य रचनाएँ संस्कृत भगवत गीता और योग वशिष्ठ का फारसी में अनुवाद करवाया। सबसे महत्वपूर्ण कार्य उसका वेदों का संकलन है। उसने वेदों को ईश्वरीय कृति माना है। दारा शिकोह ने एक मौलिक पुस्तक मजम उल बहरीन दो समुद्रों का संगम की रचना की, जिसमें हिंदू और इस्लाम धर्म को एक ईश्वर के प्रति दो मार्ग बताया। मजमू उल बहरीन। दारा ने स्वयं तथा काशी के कुछ संस्कृत पंडितों की सहायता से बावन उपनिषदों का सिर एक नाम से फारसी में अनुवाद किया है। इसके प्रमुख सूफी संबंधी ग्रंथ है सफीनात उल औलिया, विभिन्न विभिन्न सूफियों का जीवन वृत्त है। सकीनात उल औलिया कादरी परंपरा के सूफियों का जीवन वृत्त है। असनात उल औलिया विभिन्न संतों की वाणी का संकलन है। तरीकत उल हकीकत आध्यात्मिक मार्गों का विभिन्न चरण है। रिसाला हकुनुमा सूफी प्रथाओं का वर्णन है। राजनीतिक परिस्थितियों वंश में दारा में नास्तिकवाद की ओर रुचि हुई निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता। बाल्यकाल से अध्यात्म के प्रति लगाव था। यद्यपि कुछ कट्टर मुसलमान उसे धर्मद्रोही मानते थे, तथापि दारा ने इस्लाम की इस मुख्य भूमि को नहीं छोड़ा। उसे धर्मद्रोही करार दिए जाने का मुख्य कारण उसे सर्वधर्म सम्मिश्रण की प्रवृत्ति था, जिससे इस्लाम की स्थिति के क्षीण होने का भय था। दो दो हज़ार सत्रह में दिल्ली के डलहौजी रोड के नाम पर बदल कर दारा शिकोह मार्ग कर दिया गया। ये था दारा शिकोह मुख्य और ये था शाहजहाँ। ये टॉपिक खत्म होता है। अगला टॉपिक औरंगज़ेब हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। Okay, thank you.